हम लोग shrimad bhagavad gita के बारहवें अध्याय के बीसवें श्लोक को देख रहे हैं। तो अलग अलग तरह से समझाएंगे। बस भगवान ये कहते हैं कि जो दो अर्थ हैं, लेकिन अभी पहले एक अर्थ समझ लीजिए कि जो भक्त इस भक्ति के पथ को स्वीकार भी करता है वह भी मुझे बहुत प्रिय है। ये एक, एक अर्थ है, बाकी मैं जब जैसे जैसे अर्थ आके जाएंगे वो हम समझाएंगे आपको। ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते
ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते।
श्रद्धाना मत परमा भक्तास्तेतीव मे प्रियाः।
श्रद्धाना मत्परमा भक्तास्ते तेव मे प्रिया।
ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते
ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते।
श्रद्धाना मत परमा भक्तास्तेतीव मे प्रियाः।
श्रद्धाना मत्परमा भक्तास्ते तेव मे प्रियाः। ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते।
ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते
श्रद्धाना मत्परमा भक्तास्ते तीव मे प्रियाः।
श्रद्धाना मत्परमा भक्तास्तेतीव मे प्रियाः। जो इस भक्ति के अमर पथ का अनुसरण करते हैं और जो मुझे अपने चरम लक्ष्य बनाकर श्रद्धा सहित पूर्ण रूपेण संलग्न रहते हैं, वे भक्त मुझे अत्यधिक प्रिय हैं। ओके। ये तु और जो यथोक्तम उक्त प्रकार से इदम धर्मामृतम इस धर्म रूप अमृत की पर्युपासते उपासना करते हैं, ते वे सभी श्रद्धाना श्रद्धावान मत परमा भक्ता में अतीव प्रिया, मेरे परायण भक्तगण मेरे अत्यंत प्रिय हैं। ये तु धर्मामृतमिदम जो इस अमृत रूपी धर्म को यथोक्तम पर्युपासित जैसे मैंने कहा है वैसे उसकी उपासना करता है। श्रद्धाना मत परमा श्रद्धा रखता है और मुझे मेरे परायण रहता है, मुझे अपने जीवन का परम लक्ष्य मानता है। ते भक्ता वे सारे भक्त अतीव में प्रिय वे मुझे अत्यंत प्रिय हैं। <clears throat> गीता भूषण टीका। भक्ति योग के वर्णन का उपसंहार करते हुए भगवान यहाँ भक्ति योग में निष्ठा के फल को कह रहे हैं। भक्ति योग में निष्ठा मीन्स भक्ति योग में फिक्स्डनेस, मतलब करना है, गीता क्लास में आना है, जप करना है, कुछ इसमें कोई ढील नहीं देनी है। निष्ठा का मतलब ये होता है ना कि व्यक्ति लगा हुआ है, साधना मतलब लगा है, लगा है, उसको भक्ति चाहिए इस तरह से। भक्तों को पूर्ण रूप से भक्ति के इस अमृतमय पथ को स्वीकार करना चाहिए जो सभी गुणों से युक्त है और जिसका वर्णन मई आवेश मनो ये माम आदि श्लोकों में हुआ है।
जो इस पथ की शरण वैसे ही लेते हैं जैसे वे मेरी शरण लेते हैं, जो इस पथ के द्वारा प्राप्य हैं, जो इस भक्त, इस पथ के प्रति श्रद्धावान हैं और जो मुझमें निरत हैं, ऐसे भक्त मुझे अति प्रिय हैं। ये समझ में आया? देखिए, जैसे आप लोगों ने कई बार सुना है कि भगवान भगवान के शरण में आना चाहिए तो भगवान की शरण में आने का मतलब है भक्ति की शरण लेना, शुद्ध भक्ति के पथ का शरण लेना। मतलब आप भगवान की प्राप्ति कैसे करोगे? हम कैसे करेंगे? भगवान की भक्ति करके। तो भगवान को सबसे अधिक कौन सा मार्ग संतुष्ट करता है? शुद्ध भक्ति का पथ। तो जैसे भगवान कृष्ण के प्रति उनकी अत्यंत आदर बुद्धि है, वैसे ही वो भक्त जो भगवान को प्रिय हैं, उनकी भगवान की भक्ति के प्रति सबसे अधिक आदर बुद्धि है। ये कहने का मतलब है। I think it's very clear. मतलब मे, मेरे में जो भी सद्गुण नहीं है वो सब भगवान की भक्ति करने से प्रकट हो जाएगा। ये बात यहाँ पे कही जा रही है। देखिए, बात इतनी सिंपल नहीं है। बहुत बार जो बाहर के लोग हैं जो भक्ति नहीं करते, तो वो भक्ति को एक भावुकता के रूप में लेबल कर देते हैं कि इन लोग को ज्ञान वान तो कुछ है नहीं, कम पढ़े लिखे हैं, भावुक लोग, उनके लिए ठीक है ये भक्ति। स्त्रियों के लिए ठीक करें, स्त्रियां भक्ति करें, कोई दिक्कत नहीं। ज्ञान मार्ग में तो जो हमने आंखों से देखा, बोला ऐसे व्यक्ति को मुझे बोलते हुए देखा, वो आए कुछ समय भक्ति के लिए, मायापुर भी गए, लेकिन उनकी माया नहीं गई <laughs> क्या उन्होंने अंदर बैठ के ध्यान कर रहे हैं। और जो भी करते हो उससे अब उससे क्या प्रयोजन होने वाला सिद्ध। तो नाम के प्रति श्रद्धा, भगवान की भक्ति के प्रति श्रद्धा, प्रसाद के प्रति श्रद्धा नहीं है, वो तपस्या और किसी चीज़ों में लगता है। यही तो दूसरे अध्याय में पूछा गया था, कौन श्रेष्ठ है, निर्विशेष की उपासना करने वाला या भगवान की उपासना करने वाला? ये प्रश्न था ना। तो जो भक्ति को स्वीकार किया है वह भगवान को प्रिय है। भगवान कृष्ण उसी व्यक्ति के वश में होते हैं जो केवल उनके प्रति समर्पित होता है और जो उनके प्रति समर्पित भक्ति के पथ के प्रति समर्पित होता है। Very heavy line, seems to be very simple, लेकिन देखिए अगर अपने हृदय में हम लोग देखें, और किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन प्राय प्राय व्यक्ति सोचे में मिक्स श्रद्धा होती है, भगवान तो हैं लेकिन भाई, तो जैसे ही लेकिन आ गया तो अभी हृदय में दूषण है। स्वीकार करना चाहिए कि हाँ अभी मेरे मन में लेकिन है, मेरे मन में डाउट है। बोल, ये दूसरों को नहीं बोलना होता है कि मैं पूर्णतः शरणागत हूँ, ये हूँ, फलान ढिमकाना, ना, ये हमें स्वयं चेक करना कि नहीं अभी भी संशय है। भाई भगवान के नाम में अनंत शक्ति है, फिर भी तो जैसे फिर भी आगे जो भी हम फिल्म फिलअप कर रहे हैं उसका मतलब ये है कि व्यक्ति अभी पूर्ण श्रद्धा को प्राप्त नहीं है, that has to be accepted. धीरे धीरे करके व्यक्ति श्रद्धा का विकास करता है। एक व्यक्ति को हम बात कर रहे थे, तो कह रहे थे, हमने कहा आप आपके संग दिक्कत है कि आप अनावश्यक चिंता करते हैं। वो थी इनको कुछ दिक्कत कि घर कहाँ रहने को मिलेगा, हमने अभी अभी रहने के लिए मिल रहा है ना, आप ही वो बता रहे हो एक साल तक के लिए आपके पास है रहने के लिए, और हमने कुछ उनको बताया भी, देखिए यहाँ सोल्यूशन है आपके पास, इस तरह से आपको मिल जाएगा। तो भगवान तो व्यवस्था करके चल रहे हैं, तो आपको कब रोड पे रहने दिए? आज तक तो रोड पे नहीं रहने दिए, तो आगे कैसे रोड पे रहने देंगे आप? और चिंता करने से तो आप सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे। ये प्रभुपाद अभी देखिए तात्पर्य में कहेंगे इस बात को। अच्छा, यहाँ कौन ऐसा व्यक्ति है जो इस बात से भयभीत ना हो कि आज तक तो चल गया है, आगे कैसे चलेगा? देखिए जरा कोई शुद्ध भक्त हो, सभी लोग हमारे साथ में हैं। अच्छा अच्छा, दे आर ऑनेस्ट. आज तक तो भगवान चला लिए, लेकिन पता नहीं अब कैसे आगे चलेगा, ये मन में आ ही जाते हैं लोगों के व्यक्ति के। जबकि हमारा खास कैसे सेट चलना है जीवन में पूरा सेट होके आया है, पहले से ब्रह्मा जी सेट कर दिए, अब भगवान तो देख ही रहे हैं। फिर बात कहते हैं हाथी तो भगवान की पूजा नहीं करता है, तो हाथी के बराबर खाते हो, नहीं खाते हो हाथी के बराबर, ना खा भी सकते, तो हाथी को भगवान खिला रहे हैं तो आपको भी खिला देंगे। अच्छा एक चीज़ बताइए, मान लीजिए किसी ने आपको कभी कुछ, ये सुनिए विचार कीजिए, कभी किसी ने आपको कुछ अच्छा भोजन खिलाया है, किसी परिस्थिति में वह ऐसी स्थिति में आ जाए कि उसके पास कुछ खाने के लिए ना हो, तो आप करेंगे क्या? बताइए, आप माइक पे क्या करेंगे, क्या करेंगे आप बताओ कुछ, आप सज्जन व्यक्ति हैं, आप बताइए क्या करोगे आप?
हम उसको खिलाएंगे।
नेचुरल इज इट नॉट? जो व्यक्ति आपको रोज पका पका के खिलाए, कदाचित ऐसे स्थान में हो कि भाई उसके पास खाने के लिए नहीं, तो आपके पास टिफिन होगा, आप आधा टिफिन शेयर कर दोगे, अग्रीड? तो क्या भगवान हमसे भी हीन है? आप रोज भगवान को भोग लगाएंगे और मतलब एक, एक मैं हाइपोथेटिकल बात बोल रहा हूँ, तो कैसे भूखे मर सकते हैं बताइए? How can that is be possible? तो भक्तों को धीरे धीरे अपनी श्रद्धा को कल्टीवेट करना चाहिए। भाई इसका मतलब था ना कि नौकरी छोड़ दो, ऐसा छोड़ दो, ये सब नहीं बोला जा रहा है, लेकिन वरी का कोई मतलब मतलब नहीं होता है। धीरे धीरे अपनी श्रद्धा को भगवान की ओर समर्पित करना चाहिए कि चलता है सबका चलता है।
अब यह मैं क्यों कह रहा हूं, अगर भगवान को वश में करना, अगर से कहा जाए भगवान को जीतना है तो अपने प्रेम को अर्थात अपनी सेवा को भगवान की ओर डायरेक्ट करना पड़ेगा। Is that okay? वो बात है। अगर हम अन्य अन्य लोगों का आश्रय लेने लग जाएंगे तो फिर वह उनकी सेवा करनी पड़ेगी। Is it okay? Hypothetical मतलब जो केवल थ्योरेटिकल बात हो, सोचने के लिए वो कि मेरा भक्त लोग भूखे मर नहीं सकते, ऐसा नहीं हो सकता। मान लिया जाए कि भूखा रह रहा है तो भगवान को फिर फिर तो भगवान से दिक्कत हो जाएगी ना। भगवान कहेंगे पत्रम पुष्पम फलम तो हम भक्त कहेंगे दे तो रहे नहीं, देंगे कैसे आपको? <laughs> जब आप नहीं देंगे तो हम आपको देंगे कैसे? तो भगवान ऐसे मैनेजर नहीं कि सुविधा ना दे और कहें कि चलो करो। अति सुंदर भगवान प्रेम के द्वारा ही जीते जाते हैं। इस सत्य का वर्णन bhagavad gita के बारहवें अध्याय में हुआ है। तात्पर्य, इस श्लोक में दूसरे श्लोक से अंतिम श्लोक तक मय्यावेश मनो ये माम, मुझ पर मन को स्थिर करके से लेकर ये तु धर्मामृतमिदम नित्य सेवा इस धर्म को तक भगवान ने अपने पास पहुंचने की दिव्य सेवा की विधियों की व्याख्या की है। ऐसी विधियां उन्हें अत्यंत प्रिय हैं। तो जो कोई कह ले कि भाई विधि वैधि भक्ति का पालन कर रहा है तो क्या वह भगवान को प्रिय है? एक भक्त पूछ लेते, शुद्ध भक्त प्रिय हैं, हम तो अभी शुद्ध हो रहे हैं, तो क्या हम भी प्रिय हैं? तो उत्तर क्या है बताइए, इससे पढ़ के क्या समझे आप लोग? ऐसी विधियां उन्हें अत्यंत प्रिय है। भाई जिसका मन लगा है वो भी प्रिय है, और जो नहीं लगा पा रहा है वो अभ्यास कर रहा है वह भी प्रिय है, और अच्छा मान लो जो अभ्यास नहीं कर पा रहा है कृष्ण के लिए कर्म कर रहा है तो वह भी प्रिय है, और मान लो वह भी नहीं कर पा रहा है निष्काम कर्म योग कर रहा है तो भी वह प्रिय है। चार पॉइंट बताए गए थे कि नहीं बताए गए थे? चार लेवल्स बताए गए थे। भाई आप समझिए, हर व्यक्ति अपने अधिकार के अनुसार कार्य कर रहा है, इसलिए भगवान को प्रिय है। अब जिसका मन अब लगातार निरंतर भगवान में लग रहा है तो उसको अभ्यास करने की क्या जरूरत होगी उसको? लेकिन जो अभ्यास करने का अधिकार से युक्त है वो तो केवल कृष्ण के लिए कर्म क्यों करेगा? ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। मैंने ये नहीं कहा कि कृष्ण के लिए कर्म नहीं करेगा, मैं कह रहा हूं केवल कृष्ण के लिए मैंने केवल हाथ पैर से कार्य क्यों करेगा? वह श्रवण कीर्तन भी करेगा। एक एक, एक फ्लो समझ ले तो, is it not? अब नहीं किसी से हो रहा है कि भाई क्लास में बैठा ही नहीं जा रहा, तो कम से कम कुछ व्यक्ति अपने हाथ पैर से भगवान की सेवा कर सकते हैं, और मान लो वह भी ना कर पाए, कुछ याद था आपको कुलीन परिवार में कैसे भाई अब मंदिर की झाड़ू लगाएंगे, तो वह भी नहीं कर पा रहा, तो निष्काम कर्म योग करे, तो भगवान से अलग तो नहीं चल रहा है, कुछ तो भगवान के प्रति सरेंडर की भावना है ना। सेवा मीन्स लव, कुछ तो भगवान के प्रति सेवा को दे रहा है ना, तो भगवान को वह प्रिय है ये। बाकी लोग तो बिल्कुल भगवान को रिजेक्ट करके चलते हैं, ये बात है। ऐसी विधियां उन्हें अत्यंत प्रिय हैं और इनमें लगे हुए व्यक्तियों को वे स्वीकार कर लेते हैं। अर्जुन ने ओके और इनमें लगे हुए व्यक्तियों को वे स्वीकार कर लेते हैं। Let me just read it again. ऐसी विधियां उन्हें अत्यंत प्रिय हैं और इनमें लगे हुए व्यक्तियों को वे स्वीकार कर लेते हैं। जो विधि में लगा हुआ है उसको वह स्वीकार कर लेते हैं। और आप देखिए कि जब से iskcon ज्वाइन किए हैं, विधि पे विधि, ये है विधि जप करने की। देखो माला दाएं हाथ से पकड़ो, इसको <laughs> इसमें ऐसे डालो, इसको ऐसे खींचो, अच्छा सीख गए, नेक्स्ट नेक्स्ट, उसकी एक सफाई हो गई, अच्छा अब नेक्स्ट आओ बेटा इधर आओ। प्रसाद कैसे बाएं हाथ से नहीं खाते, दाएं हाथ से खाते हैं। अच्छा अच्छा दाएं हाथ से खाते हैं, ठीक है। कि दो बार स्नान करते हैं, पॉटी जाते हो? हाँ जाते हैं, पॉटी के बाद स्नान करना, ओह ये भी विधि, अच्छा ये भी विधि है। तो आप देखेंगे धड़ धड़ विधि दी जा रही है और लोग सोचते हैं कि ये तो हमको बहुत टॉर्चर कर रहे हैं, कहाँ फंस गए हम। लेकिन इन विधियों को जो स्वीकार कर रहा है वह भगवान को प्रिय लग रहा है। देखिए, क्योंकि कोई भी प्रमाणिक भक्त आपको अप्रमाणिक बात नहीं बताएगा। कोई नहीं बोलेगा क्योंकि नौ बजे मंगल आरती नौ बजे भी कर सकते हो। आज तक कभी इस बात पे कोई बहस हुई कि मंगल आरती कितने बजे हो सकती है? <laughs> I mean not if not four thirty then five o'clock, लेकिन नाइन थर्टी तो नहीं होता ना। <laughs> एक व्यक्ति है हमारे जानकार, वो साढ़े आठ बजे मंगल आरती करते हैं। हमने कहा ठीक है, <laughs> हमने डिप्लोमेसी का अपना पालन करते हैं, ठीक है अब आपकी इच्छा तो कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि परिवार में सब लोग साथ में होने चाहिए ना, तो साढ़े आठ बजे <laughs> साथ में कैसे आएंगे, साढ़े चार बजे करेंगे तो अकेला करना पड़ेगा। पता नहीं किसकी आरती हो रही है, भगवान की हो रही है कि परिवार वालों की हो रही है, I have no idea, but that's not what the instruction is. एक व्यक्ति हमको बोले हमारा जब मन करता है तो हम एकादशी कर लेते हैं। हमने कहा कि मैं कुछ, मैं जस्ट फॉर आजकल डिप्लोमेसी की थोड़ा चुप रहते हैं। ठीक ठीक ठीक, थोड़ा सा दाल चावल दीजिए यार। <laughs> हम लोग प्रसाद खा रहे थे। मैंने कहा जब इनकी ऐसी ही श्रद्धा है कि भाई जब इच्छा हो तो, तो लग रहा है कि एकादशी से इनकी पूजा हो रही है, भगवान की तो हो नहीं रही है, है कि नहीं? जब इच्छा है तो कर लेते हैं, जब नहीं है तो नहीं कर लेते। तो ऐसे ऐसे नहीं भगवान प्रिय होते हैं, ऐसे, ऐसे इस प्रकार से भगवान की प्रियता नहीं प्राप्त होती है। देखिए, विधि में sacrifice, do you agree? Sacrifice means denial of the interest of the senses. It is not easy. लेकिन हमको जो लाइन अच्छी लग रही है वो है, ऐसे भक्तों को भी वे स्वीकार कर लेते हैं, मतलब उनकी सेवा को भी वह स्वीकार कर लेते हैं। सोलह माला जप कर रहा है, भक्ति कर रहा है, तो उसके भोजन को भगवान स्वीकार कर लेते हैं। अब सोचो कोई बीड़ी पी करके आकर भोजन बना रहा है या, या दिन में जाके बीड़ी पीता है, उसके भोजन को कैसे स्वीकार करते होंगे? समझने वाले समझ रहे हैं कि मैं क्यों कह रहा हूं। You can't just make compromises and compromises and compromises and no promise and only compromise. You just keep on not compromising for everything.
और हमको बहुत अच्छी बात लग रही है कि यदि आप जप कर रहे हैं, नियमों का पालन कर रहे हैं, तो कृष्ण आपकी सेवा को स्वीकार करते हैं। हम लोग हर बार हर ही व्यक्ति सोचता है कि भक्त हमारे घर पे आए, हम प्रसाद पाए, हमको बड़ा आशीर्वाद मिलेगा, और उसमें कोई संदेह नहीं कि आशीर्वाद मिलेगा, वो तो है ही। परम पूज्य Vrindavana चंद्र महाराज समझा रहे इस बात को कि किसको देना चाहिए, भक्तों को देना चाहिए, लेकिन मूल, मूल बात है कि सबसे ज़्यादा जो व्यक्ति देने वाला है, जिसको दिया जाना चाहिए, वो भगवान है। जिसको जो भी आप देंगे वो अनंत रूप से आपको लाभ मिलेगा। तो देखिए, अगर छोटी सी बात मान ले व्यक्ति कि भगवान का नाम उच्चारण कर रहा है, और जिस विधि से बताया गया, आपको याद ही होगा, हम लोग चर्चा कर चुके हैं, पत्रम पुष्पम फलम तुयम में पवित्र होकर के भगवान के लिए भोजन बनाता है, तो वो उसको स्वीकार करते हैं। अब क्यों करते हैं? क्योंकि हम भग-, बड़ी नम्र भावना में भगवान की बात मान रहे हैं, अड़े नहीं बैठे हैं। अरे भाव की बात है, भाव की बात है, नहाने की क्या जरूरत है? क्या आप लोगों ने ऐसा कभी सुना है किसी को प्रीचिंग करते हुए? अरे भगवान तो भाव के भूखे हैं। हाँ, मतलब भाव के भूखे हैं हमारे लाला। <laughs> बड़ा भाव है तो उनका, तो चाय भी पिला देती है। <laughs> कुछ लोग चाय का, हमारे तो लड्डू गोपाल को चाय का भी भोग लगता है। तो बोला लड्डू गोपाल, गोपाल जी तो नहीं बोलना चाहिए, लड्डू बच्चे तो चाय नहीं पीते ना, छोटे बच्चे तो। अगर आपके लड्डू गोपाल है तो हवा, हवा, मिल्क पी सकते हैं, चाय तो नहीं दी जाती बच्चों को। So do you really have bhav for Krishna? आप लोग तो है, मैं बोल रहा हूँ, जो वंती अख्तर बोल रहा है, basically he has put Krishna in I C C L batch. I can't care less, तुमको क्या पसंद है नहीं पसंद है, कुछ भी अर्पण करो। आप देखो कि साधना करते समय जो हम कार्य भगवान को अप्रसन्नता के लिए कर बैठते हैं, उसमें दुख होता है, भाई ये तो भग-, हम कर रहे हैं, हम नहीं अपने आप को रोक पा रहे हैं, भगवान को ये प्रसन्न नहीं कर रहा है। तो वहां भी तो चेतना, कृष्ण चेतना है ना। स्टिल अभी इसमें आगे आएगा तो मैं क्लियर करूंगा, इसी एक बार मैं बोल ही दे रहा हूं, क्लियर हो जाए। देखिए, भगवान गुणों से नहीं प्रभावित होते हैं। बहुत से लोग अपनी इंद्रियों को शमन करने में भक्तों से भी अधिक समर्थ होते हैं, लेकिन उनका भगवान के प्रति कोई भाव नहीं होता है। तो समझने का प्रयास कीजिए, जिन गुणों का वर्णन भगवान ने किया है, अद्वेष्ट सर्वभूतानाम, यह एक निरा-, निर्विशेषवादी में भी आ सकता है, किसी से द्वेष ना करे, लेकिन भगवान से प्रेम नहीं कर रहा है, किसी से द्वेष नहीं कर रहा है, सुनाई पड़ा, लेकिन भगवान से प्रेम नहीं कर रहा है, वो सबके प्रति न्यूट्रल और भगवान के प्रति न्यूट्रल गियर लगा दिया था, <laughs> तो आगे भी नहीं बढ़ रहा है। Then he is not dear to Krishna. मैं एग्जाम्पल बता देता हूं, मुझसे रहा नहीं जा रहा है। महाप्रभु के भक्त हैं श्रीवास ठाकुर, गृहस्थ आश्रम में, उनके घर में रोज महाप्रभु कीर्तन कर रहे हैं। तो एक ब्रह्मचारी थे और बिल्कुल पक्के ब्रह्मचारी थे, वो केवल दूध पी के रहते थे।
तो वह आना चाहे तो महाप्रभु कहे ना, वो आ, वो बहुत नम्रता से, नम्रता कह लीजिए, उन्होंने बोला कि हमको आने दीजिए। तो जो अंदर आ गए तो अंदर बैठे वो कीर्तन देख रहे थे और महाप्रभु कहे आज कीर्तन में आनंद नहीं आ रहा, लगता है कोई अभक्त यहाँ बैठा है। महाप्रभु तो परमात्मा सब जानते हैं। तो श्रीवास ठाकुर ने कहा कि ये ब्रह्मचारी हैं, केवल दूध पी करके रहते हैं। तो महाप्रभु बोले कि तुम क्या सोचते हो श्रीवास, केवल दूध पी करके मुझे प्राप्त कर लोगे? तो ये तो सद्गुण था उनमें, इस ब्रह्मचारी में, कि वे दूध पी के रह रहे थे, सब कुछ ठीक है, लेकिन भक्ति का अनुशीलन नहीं किए थे। तो महाप्रभु को बाहर निकलवा दिए, फिर रोने लगे, तो फिर उनकी नम्रता देखे ठीक है आ जाओ अंदर, <laughs> ऐसे करके फिर भक्तों, तो भक्तों की शरणागति हुए बिना जो और जो गुण यहाँ बताए भी गए हैं, अद्वेष सर्वभूतानां मैत्र करुणा इत्यादि, उसके बाद अंत में क्या लिखा है, यह मद भक्त स मे प्रिया। वहां सब बातें शायद छूट गई थी, शायद क्या छूट ही गई थी। ये गुण हैं लेकिन भक्त होना चाहिए, और अगर भक्त नहीं है और बहुत सारे गुण हैं, मान लो कुछ भी गुस्सा नहीं करता है, शांत है, नम्र है, सब कुछ है, लेकिन भक्त नहीं है, तो भगवान को प्रिय नहीं है। क्या ये क्लियर हुआ आप लोगों को? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझना होगा। क्यों? क्योंकि कभी-कभी हमको एक भक्त बोल रहे थे, बहुत अच्छे से उनको कथा में रुचि है, जब करते हैं, लेकिन गुस्सा जाता है उनको, तो कहते हैं कि हम अन्य लोगों को देख रहे हैं कि वो भजन इतना ठीक से नहीं करते, लेकिन शांत रहते हैं, और हमारा मजाक बनाते हैं कि हम जब इतना कर रहे हैं गंभीरता से, फिर भी गुस्सा कर देते हैं। और आपके मन में अच्छा बताइए, आप लोगों में कोई दुर्गुण नहीं अभी है, सब लोग एकदम शुद्ध हो गए हैं, तो मन में डाउट आ जाता है कि यार हम जब तो कर रहे हैं, क्या हम कृष्ण को प्रिय होंगे? इतना हमारा दुर्गुण जा नहीं रहा है, हाँ दुर्गुण नहीं गया अब तक, क्या मन में कभी आता नहीं? अच्छा नहीं समझ पा रहे हैं शायद ये लोग, हैं? अच्छा ओहो, ये रिलेट नहीं कर पा रहे होंगे। अच्छा तो मैं ही पापी हूँ। <laughs> ओके ओके, बाकी कोई कोई दुर्गुण से युक्त नहीं है। आता है आता है, ओके ठीक है। तो ये डाउट आ जाता है कि भाई हम लोग क्या कृष्ण हमको प्रेम करते होंगे, हम तो इतनी गलती कर देते हैं ऐसा करके। तो पॉइंट क्या है, कृष्ण उस चीज को पकड़ रहे हैं। क्या पकड़ रहे हैं? ये हमारी भक्ति करना चाहता है, ये हमारा प्रेम करना प्राप्त करना चाहता है, भक्ति कर रहा है, बाकी सारे दुर्गुण छुप जाते हैं। सुनना है ना बात? प्लीज इस बात को समझिएगा, क्योंकि आप गुणों के चक्कर में पड़ जाएंगे कि हमें गुण आने चाहिए, गुण आना चाहिए, एस्पिरेशन होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुख्य बात क्या है, अपने हृदय में भक्ति बढ़नी चाहिए। भक्ति जैसे अंदर में बढ़ती चली जाएगी, सारे गुण अपने आप प्रकाशित होते जाएंगे। आप इस चक्कर में नहीं पड़ो कि ये गुण नहीं आ पा रहा है, वो गुण नहीं आ पा रहा है, भक्ति बढ़ाने के चक्कर में रहना चाहिए। यही प्रभुपाद समझाए थे ना कि भक, ये अपने आप नहीं, भक्ति बढ़ाते चले जाएंगे, भक्ति बढ़ती जाएगी, अपने आप ये गुण अपने आप आते चले जाएंगे। आई उम्मीद है कि मैं समझा पा रहा हूं इस बात को।
जैसे एग्जाम्पल सोचिए, महाराज बड़ा अच्छा समझाया इसको, कह रहे देखो भाई अमानिना मान देना, केवल इतनी बात नहीं कह रहे हैं, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हो सकते हैं जो स्वयं के सम्मान की इच्छा ना करते हो और दूसरों को सम्मान देते हो। उसके आगे क्या है? कीर्तनीय सदाहरि। उसके बाद वो चाहिए भी भगवान चाहते हैं कि आप कीर्तन करें। अमानिना मान देना है वो हमको प्रिय है, ऐसा नहीं बोल रहे हैं। अमानिना मान देना कीर्तनीय सदाहरि। कुछ लोग बड़े श्रम स्वभाव के होते हैं, शांत स्वभाव के होते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वो भगवान का भजन में रुचि रखते हो। अग्रीड? आप मुझसे बात करेंगे तो आपसे भी मीठा बोलेंगे, आपसे ज़्यादा मीठा बोलेंगे, लेकिन ठीक है आप लोग <laughs> बड़ा मीठा मीठा बोलते हैं, लेकिन उनको बोलोगे भगवान कौन, दुर्गा माँ या व्हाटएवर, निर्विशेष। तो ऐसा लोग भगवान को प्रिय नहीं है। देवताओं के उपासक को तो भगवान नहीं बोले कि हमको प्रिय है, द्वेष नहीं कर रहे हैं, लेकिन प्रियता की बात अलग होती है। ठीक है, तो अर्जुन ने यह प्रश्न उठाया था कि जो निराकार ब्रह्म के पथ में लगा है वह श्रेष्ठ है या जो साकार भगवान की सेवा में। भगवान ने उसका बहुत स्पष्ट उत्तर दिया कि आत्म साक्षात्कार की समस्त विधियों में भगवान की भक्ति निसंदेह सर्वश्रेष्ठ है। दूसरे शब्दों में इस अध्याय में यह निर्णय दिया गया है कि सुसंगति से मनुष्य में भक्ति के प्रति आसक्ति उत्पन्न होती है, जिससे वह प्रामाणिक गुरु बनाता है। अब बड़ी बड़ी मजेदार बातें हैं। भक्त संगत हुई, अब उसकी भक्ति प्राप्त करने की इच्छा हुई, तब वह प्रमाणिक गुरु बनाएगा। बहुत सुनाई पड़ रहा है क्या आप बोल रहे हैं प्रभुपाद जी? जो व्यक्ति भक्ति में वास्तविक रूप से प्रगति नहीं करता वो फ्रॉड गुरु बनाएगा, जो उसको इंद्रिय संयम करने के लिए बिल्कुल नहीं बोले, ना उस सुबह उठने के लिए बोले, ना प्रसाद खाने के लिए ठीक से बोले, कुछ ना, जैसे तुम करो, एक चीज छोड़ दो तुम। ये व्यक्ति है वो, मतलब व्यक्ति, सुना हमने, व्यक्ति तो नहीं जानता कौन देता है, लेकिन सुना मैंने कि भाई वो दीक्षा देते हैं, एक चीज छोड़ दो, कहते ठीक है हम करेला छोड़ दे रहे हैं। अब मुझसे बोल दो करेला छोड़ दे रहे हैं तो कौन सी बड़ी बात है भाई। वैद्य आपको बोले देखो तुम ठीक हो ना, हाँ सर, एक चीज छोड़ दो तुम। अरे आपको बोलते हैं कि तुम ठीक हो ना, ऐसा करो तुम कड़वा करेला छोड़ दो, और बोले कि मीठा खा, हाँ मीठा खाओ, कुछ दिक्कत नहीं, मीठा खाओ, उधर जमा कर दिया, दवाई की फीस जमा कर दिया, ठीक, हाँ मीठा खाओ कोई दिक्कत नहीं। तो आप जाना चाहेंगे ना ऐसे यार, आप बताओ, कबूल करिए, माइक पे लीजिए, माइक लीजिए, कबूल करिए। अगर कोई वैद्य कहे कि तुम जितना मीठा खा सकती हो खाओ और तुम दवा खाओगे ठीक हो जाओगे, तो क्या लगता है आपको अट्रैक्ट करेगा वो वैद्य कि नहीं करेगा? हाँ, क्योंकि उनको मीठा बहुत पसंद है।
हाँ करें।
<laughs> एवरीवन हैज that liking. मुझे कोई कहे कि आप मतलब व्हाटएवर घी खा सकते हैं, पूरा डाल डाल के खाइए, और अरे ये वैद्य चाहिए, ये वैद्य चाहिए, मुझे घी थोड़ा पसंद है। आप कोई वैद्य को बोल दे भाई तुम घी खाते रहो तुम्हारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा नहीं, हमारी दवा खाते रहो, हम तो समर्पित हो जाएंगे। <laughs> एवरीवन लाइक्स है सम पर्टिकुलर लाइकिंग। ऐसे वैद्य नहीं होते हैं। और पता नहीं वैद्यों को क्या दिक्कत होती है, हम बहुत रेस्पेक्ट करते हैं आयुर्वेद में, लेकिन उनको दिक्कत ये होती है वही चीज़ जो आपको पसंद होगी वही बंद करेंगे सबसे पहले, ये बंद करो उसको।
That's how it is there. तो अब ऐसा कोई व्यक्ति अगर वाकई स्वस्थ होना चाहेगा तो वह ये नहीं देखेगा कि क्या विधि विधान है, वो देखेगा कि हम शुद्ध हो जाएंगे, इसलिए प्रमाणिक गुरु बनाएगा। और तब वह उससे श्रद्धा, आसक्ति तथा भक्ति के साथ सुनता है, कीर्तन करता है और भक्ति के विधि विधानों का पालन करने लगता है। इस तरह वह भगवान की दिव्य सेवा में तत्पर हो जाता है। इस अध्याय में इस मार्ग की संस्तुति की गई है, अतएव इसमें कोई संदेह नहीं रह जाता कि भगवत प्राप्ति के लिए भक्ति ही आत्म साक्षात्कार का परम मार्ग है। इस अध्याय में परम सत्य की जो निराकार धारणा वर्णित है उसकी संस्तुति उस समय तक के लिए की गई है जब तक मनुष्य आत्म साक्षात्कार के लिए अपने आप को समर्पित नहीं कर देता। दूसरे शब्दों में, जब तक उसे शुद्ध भक्त की संगति करने का अवसर प्राप्त नहीं होता तभी तक निराकार की धारणा लाभप्रद हो सकती है। ये समझ में आई आपको बात? भाई बात ये कही गई कि अगर कोई व्यक्ति भगवान को पूजा नहीं कर सकता, याद आ रहा आपको वहां से बात कि तुम मेरे लिए कर्म नहीं कर सकते तो कम से कम निष्काम भावना से कर्म फल का त्याग करो। तो ये ये पथ होता है हम लोग का ज्ञान मार्ग के द्वारा। पहले वह पहले निष्काम कर्म योग, फिर ज्ञान योग, उसके द्वारा आत्मा का अनुभव, फिर उसके बाद परमात्मा का अनुभव चालू करते हैं। याद आ रहा आपको इस बात है? परम सत्य की निराकार धारणा में मनुष्य कर्म फल के बिना कर्म करता है और आत्मा तथा पदार्थ का ज्ञान प्राप्त करने के लिए ध्यान करता है। तो ये निष्काम कर्म योग और ज्ञान योग का वर्णन हो गया। यह तभी तक आवश्यक है जब तक शुद्ध भक्त की संगति प्राप्त न हो। सौभाग्यवश यदि कोई शुद्ध भक्ति में सीधे कृष्ण भावनामृत में लगना चाहता है तो उसे आत्म साक्षात्कार के इतने सोपान पार नहीं करने होते। बड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि भाई भक्ति क्योंकि स्वतंत्र है इसलिए कोई व्यक्ति बहुत दुर्गुण से भी क्यों ना युक्त हो, लेकिन अगर भक्तों की संगत में आकर के उनकी बात मानने लगता है कि भाई हम सुबह उठेंगे, हम जप करेंगे, तो अब ये नहीं कि पहले निष्काम कर्म योग, ज्ञान योग आदि करे, वो सारे सद्गुण भक्ति उत्पन्न कर देगी। ये बात हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि इसको हम लोग हमेशा भूल जाते हैं। और ये हमारा तो अभी दुर्गुण गया नहीं, अब तो ये नहीं गया, तो भक्ति तो करिए कुछ समय तक। तो हम क्या पढ़ रहे थे, अब जहां भी पढ़ रहे थे यहीं पढ़ रहे थे कि भक्तों की संगत होती है तो व्यक्ति के चाहे कितने भी दुर्गुण हो, भक्ति करने से सारे सद्गुण होते हैं। यही बात शायद चल रही थी। Bhagavad Gita के बीच के छह अध्यायों में जिस प्रकार भक्ति का वर्णन है वह अत्यंत हृदयग्राही है। किसी को जीवन निर्वाह के लिए वस्तुओं की चिंता नहीं करनी होती, क्योंकि भगवत कृपा से सारी वस्तुएं स्वतः सुलभ होती हैं। यहाँ मैं समझ रहा हूं कि लाइन गलत प्रभुपाद जी कह रहे हैं, ये नहीं होता है, है ना, है ना, प्रभुपाद जी गलत बोल रहे हैं ना। तो अगली बार आपके जब ऐसे है ना, ऐसे ऐसे कैसे चलेगा।
सांसें भरना शुरू कर दें तो आप फिर ये, ये पढ़ लें 12.20 का <laughs> आप पढ़ लेना। हमारे लैंडलॉर्ड हैं, भक्त भी हैं, मतलब तो परम पूज्य गोपाल कृष्ण महाराज जी के शिष्य हैं। तो और मैं रास्ते में तो मैंने उनको बोला thank you प्रभु, आपने बहुत अच्छा घर दिया, इतना अच्छा वेंटिलेशन सब कुछ किया। तो उन्होंने हंस के बोला आप कहाँ कहाँ भाग रहे थे? <laughs> मतलब इधर उधर देख रहे थे। उन्होंने कहा प्रभु हम तो सोचते नोएडा लखनऊ जाना पड़ेगा। कहते नहीं ऐसा नहीं, हमको बहुत अच्छा लगता है, सो मच अफेक्शन you spoke. अरे आप कहाँ कहाँ इधर उधर देख रहे थे? हम ऐसे बोले, ऐसे, ऐसे छोटे बच्चे कोई अपने ही बच्चे को कोई बोल रहा हो ऐसे, so much affection that Prabhu told me. कहाँ कहाँ इधर तो था, तो ऐसा लग रहा है घर बना तो दिया है ना आपके लिए। So the point you to understand, भगवान का प्रेम, ये शब्द एक ऐसे व्यक्ति के हैं जो 3 लाख नाम उच्चारण करते हैं। रामकृष्ण प्रभु बता रहे थे मेरे को कि भगवान शिखी पिच मतलब मोर पंख धारण करके आपके पास नहीं आते हैं। वो कोई व्यक्ति आपको अपने जीवन में सहायता कर रहा है तो भगवान ही उसको प्रेरित कर रहे हैं, because he loves you, so he extends his love through that person. कुछ समझ रहे हैं बात? कहीं से भी आप परेशान हैं, परेशान तो सब लोग होते हैं, और आपकी कोई सहायता करने के लिए अकस्मात आ जाता है तो वह भगवान की ही सहायता है, क्योंकि आप भगवान को प्रिय करने वाले कार्य किए हैं। एक भक्त कहते हैं कभी-कभी दिल में ये ख्याल आता है, अरे फिल्मी गाने बोलते हो <laughs> कि भगवान है कि नहीं, <laughs> ऐसा करके ख्याल में आता है, लेकिन भगवान पर विश्वास होने से सोचते हैं कि वो हैं न सब कर देंगे, लेकिन प्रयास तो करना चाहिए। जी हाँ, भगवान प्रयास करने के लिए बोले, खुल भगवान बोल रहे ना कि हम पहले मार दिए, तुम क्यों टेंशन ले रहे हो, लेकिन फिर भी अर्जुन प्रयास किए हैं। ऐसा नहीं कि वो बाण लिए ऐसे करके मारे, नहीं, he is putting his full effort knowing that Krishna is in everything. भगवान की, भगवान की कह सकते हैं वाणी को नहीं, हाँ भगवान की वाणी, भगवान की इच्छा को पूर्ण करने में पूरा प्रयास कर रहे होते हैं। अपने भोजन पाने की चिंता नहीं होती। और दिक्कत यह है कि व्यक्ति अपने भोजन पाने की चिंता करता है और भगवान की वाणी को या भगवान की आज्ञा को पालन करने के विचार में नहीं रहता है। ये कठिनाई है। चिंता जरूर करनी चाहिए कि कैसे हम भगवान के यश का विस्तार करेंगे, कैसे मैं किसी एक जीव को और हेल्प कर सकता हूँ भक्ति में आने के लिए, that that is there. ऐसा करेंगे तो निश्चित ही आप देखना कभी भोजन की दिक्कत नहीं होगी। और ये अपने हम अपने पहले तो बात हम थ्योरी में बोल सकते थे ऐसे, अब तो रियलाइजेशन से बोल रहे हैं। If that is my anxiety, how can I help another child of Krishna come closer to Krishna? What else you should be anxious of? समझ में आ रहा है ना बात?
ये ये समझने का प्रयास करें कि जो व्यक्ति भक्ति को स्वीकार कर रहा है वो भगवान बोल रहे हैं मुझे अति प्रिय है, तो अति प्रिय को फिर अब चिंता की क्या जरूरत है। लेकिन ये जो आपके जीवन चलाने को चाहिए वो कर लेना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपको नहीं करना चाहिए। जैसे एक भक्त बोल रहे थे, प्रभु जी सब कुछ हो रहा है लेकिन घर की व्यवस्था नहीं कर रहे हैं, हमारे कल्याण पर बोल रहे थे, नाम बोल रहे हैं। तो उनको अब मैं भी चिंता करने लगा, बेचारा कैसे क्या करेगा, कहाँ नौकरी। मैंने कहा चलो ये ये कर लो नौकरी। फिर खुद ही बोले, हम स्पष्ट बोले, उनके खुद ही बोले उनके पिता माता जी के पास पेंशन है, है, अच्छा, और उनके पास एक घर भी है जिसमें सात हज़ार रुपये किराया आता है। तो हमने कहा भाई थोड़ा दोस्ती कर लो माता पिता से, कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, <laughs> इतना तो करना चाहिए, वो भेज देंगे, already they are sending something. और उनको ऐसे मत बोलो कि शादी नहीं करूंगा, बोलो अभी नहीं करूंगा। <laughs> तो you are not technically wrong also. इनको सिखाया उन्होंने, अभी मतलब अब कल, कल भी तो अभी हो जाएगा ना, फिर कल फिर अभी हो जाएगा, तो ऐसे करके बोल देना चाहिए, राइट, मेक सेंस। और उससे लाभ क्या होगा, इनके धामवास का उनको लाभ हो जाएगा, एक दिन उनको भी धामवास मिल सकता है, राधा रानी कृपा होगी तो। जैसे मेरे पिताजी जब जिंदा थे और वो बाइक दिलाने के लिए आए थे यहाँ पे, विशेष रूप से आए थे मुझे बाइक दिलाने के लिए, मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी। जब देखा भाई ये देना ही चाहते हैं तो ठीक है, वो ले गया, मैं उनके साथ लेके गया, हमने कहा ये दिलवा दीजिए, दिलवा दीजिए, ऐसे करके दिलवा दिया, और उससे हम रोज़ मंगल आरती जाते थे। तो उसका सुकृत बनेगा कि नहीं बनेगा? Not that कि हमको चीट करना चाहते हैं, लेकिन वो सहज जो प्रेम है उसकी वजह से उनको लाभ होता है। हिरण्यकश्यप को लाभ हुआ था क्योंकि प्रहलाद की तरफ वो प्रेम दिखाए थे, इनिशियली प्रेम दिखाए थे, बाद में थोड़ा गड़बड़ हो गया। तो भगवान भूलते नहीं है भक्तों की सेवा को किसी भी तरह से किया जाए। तो अब उनकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, बाकी उनमें कार्य करना, चिंता समाप्त हो गई ना। कल्याण प्रभु माइक दे आपको, क्योंकि इनके मन में आ रहा था भगवान हम तो यहाँ इतना शरणागत होकर क्या है, भगवान हमारी व्यवस्था भी नहीं कर रहे हैं, व्यवस्था भी नहीं कर रहे हैं। तो मैं अभी इतना ही बुरा नहीं मानेंगे, हमारे मित्र है तो इसलिए नाम लेकर हम बोल दे रहे हैं। बाकी लोगों को भी ऊपर देखो कोई टपक तो नहीं रहा पानी। और दूसरी बात क्या है, आपको मस्त भी रहना चाहिए। हम पिछले घर में रहते थे तो थोड़ा पानी टपकता था वहाँ पे छत, हमने कहा अच्छा थोड़ा टपक रहा है, बाल्टी में आ जाएगा, <laughs> बाल्टी लगा दी खत्म से। अब भगवान ऐसा कर दिए कि जहाँ कुछ नहीं टपकता है। तो कृष्ण थोड़ी परीक्षा भी लेते हैं आपकी कि टपकने वाले घर में आपको रहने को देना ठीक है। कुछ ये भी देखा गया है ना, ये मेरे शब्द नहीं महाराज के शब्द हैं कि परम पूज्य वृंदावन महाराज बोल रहे कि धाम में आदमी रहता है अगर शरणागत है तो भगवान थोड़ी परीक्षा जरूर लेते हैं उसकी, लेकिन फिर व्यवस्था कर देते हैं। अभी एक भक्त हैं, हम नाम बता, नाम नहीं बोलूँगा, मतलब उनका थोड़ी सैलरी कम है, तो भगवान उनको फ्री में ही रहने की व्यवस्था कर दी और भक्तों के साथ ही रहने की व्यवस्था कर दी। तो भगवान जितना आप हमारे माता पिता प्रेम करेंगे उससे अधिक प्रेम करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। हम भक्ति करेंगे तो निश्चित रूप से अपने आप की व्यवस्था बनाएंगे। ओके, विश्वास रखिए, चिंता नहीं करना। और अगली बार आपके ऐसे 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 ना, ऐसे ऐसे होता ऐसे हो जाए तो अपना सेल्फी खींच के मेरे पास भेज देना, फिर बोलना ये समस्या है प्रभु जी मैं बहुत परेशान हूँ। अच्छा ठीक है, <laughs> और फिर बताना क्या परेशानी है।
भक्तों को ऐसे नहीं, नहीं डांटेंगे कि भाई हम समझाएंगे, हम, हम चेक करेंगे समस्या क्या है। हमको बहुत हंसी आती है भक्त लोग ऐसे कैसे होगा, कैसे चलेगा, ऐसे इतना टेंशन नहीं लेना चाहिए। इस तरह shrimad bhagavad gita के बारहवें अध्याय भक्तियों का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण। खुश मत हो, एक टीका और है, ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। हाँ हाँ भागो भागो, घंटी बजेगी, नहीं घंटी अभी नहीं बजेगी, अब बजेगी। This is brilliant, this is brilliant commentary. एक बार में तुमको समझ में नहीं आई कि फिर पहले इसे छोड़ दें, फिर मैंने इंग्लिश भी देखी उसके, ओहो वाह वाह, ये तो भक्तों के सामने रखनी चाहिए। देखिए सारार्थ वर्षणी, पूर्व कथित अनेक प्रकार के स्वभक्तनिष्ठ धर्मों का उपसंहार करते हुए इसे प्राप्त करने की इच्छा करने वालों के श्रवण पाठ और विचारादि के प्राप्त फल को बता रहे हैं। समझ में ये लाइन बड़ी टफ थी समझने में। हुआ ये कि भगवान ने बताया मय्येव मन आधस्व, तो वहां नियम बताया कि ये कैसे भक्ति करो, और यह भी बताया कि भक्तों के ये ये धर्म अर्थात उनके वह गुण जो उनसे कभी अलग नहीं किए सकते, उनका भी वर्णन किया। अद्विष्ट सर्वभूतानाम। समझ में आया धर्म का मतलब? धर्म का मतलब समझते ना, किसी भी वस्तु का वह गुण जो उससे अलग नहीं किया जा सकता। तो अपने भक्तों में फिक्स्ड जो गुण है उनका वर्णन भगवान ने किया। अदृष्ट सर्वभूतानाम मैत्र करुण एव च निर्ममो निर-, निर्ममो निरहंकार सम दुख सुख क्षमी। तो ये एक एक गुण जो है ये भक्तों में फिक्स्ड रहता है। और यह भी हो सकता है, ये बड़े इंटरेस्टिंग है, यह भी हो सकता है कि किसी एक भक्त विशेष में एक ही गुण हो या कुछ दो ही गुण हो। तो अब कह रहे हैं कि जो भक्त इन सभी गुणों की प्राप्त करने के ऊपर विचार करते हैं कि काश मैं अद्विष्ट हो जाऊं, काश मैं निर्मम हो जाऊं, काश मैं अनिकेत हो जाऊं, मतलब जो जो गुण सुना, अरे ये गुण तो बहुत अच्छा है, ये भी चाहिए। जैसे मार्ट में जाते हैं ना आप लोग, मार्ट बोलते हैं क्या, सुपर मार्केट, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ऐसा होता है ना, लोभी होते हैं ना, ये भी चाहिए और ये भी चाहिए। याद है बचपन में सारी टॉफियां चाहिए होती थी। ओहो, एग्जाम्पल सुन मारा बच्चों को, आपको मम्मी लेके गई तो कहेंगे कौन सी चॉकलेट चाहिए, तो कहेंगे ये भी चाहिए और वो भी चाहिए और ये भी चाहिए। <laughs> समझ में आया, याद आ गया? तो ऐसे जो भक्त सोच रहा है कि अद्वेष्टा भी चाहिए और अनिकेत भी चाहिए और ये भी चाहिए, क्योंकि हर गुण पे आपने विचार किया था, किया था कि नहीं? तो ऐसे गुण, ऐसे भक्त, सारे इस टीका का यह है कि जो भक्त एक एक गुण नहीं सभी गुणों को जिनको वर्णन किया है कि यह कहते हुए कि यह गुण वाला भक्त मुझे बहुत प्रिय है, तो ऐसे गुणों की वह लालसा करता है तो वो मुझे सबसे अधिक प्रिय है। कुछ कुछ भक्तों में एक गुण है, दूसरा गुण नहीं है, ऐसा हो सकता है, फिर भी प्रिय है। मान लो कोई अद्वेष सर्वभूता नाम है तो भगवान को प्रिय है, लेकिन भक्त जब इन पे विचार कर रहे होते हैं, मतलब जैसे गीता में सुन रहे हैं, तो आप ये बता दो कौन सा गुण आप नहीं चाहते थे।
सभी गुण चाहते थे। तो ये कहते हैं कि जो भक्त वाकई हर गुण को प्राप्त करने की लालसा कर रहा है, वो मुझे सबसे अधिक प्रिय है। अभी समझाता हूं, पढ़ कुछ कुछ समझ में आ गया टीका को, अब हम आगे पढ़ाते हैं। इसलिए कह रहे हैं कि सुनने का, पाठ का और विचार आदि का, सुना आपने, पढ़ा आपने और विचार किया, यह गुण तो बहुत अच्छा है, अद्वेष्ट सर्वभूता नाम, मैत्री करुणा ये बच्चा, ओह ये तो बहुत अच्छा है, अच्छा ये वाला भी बहुत अच्छा है, अच्छा समा दुखा सुख क्षमी ये भी बहुत अच्छा है, काश ये भी गुण मेरे पास आ जाए तो मैं कृष्ण को और अधिक प्रिय, कृष्ण की और अधिक प्रियता को प्राप्त हो जाऊंगा। तो ये विचार कर करके जो इस प्रकार से कर रहा है तो वह मुझे बहुत अधिक प्रिय है। अच्छा, ऐसा हुआ था कि कोई गुण आप ना प्राप्त करना चाहते हो, अनिकेत वाला नहीं हम मानेंगे भाई, क्योंकि हमारा घर बड़ा अच्छा है ना। <laughs> तो वहां एक एक शब्द विचार किया गया, घर किसी का नहीं बेटा। <laughs> तो अब आप देखेंगे कि एक एक गुण पे लालच आ रहा था, काश ये गुण आ जाए, काश आया नहीं है, खाली विचार कर रहा है, तो वह भी मुझे बहुत प्रिय है। अब देखिए, अब सुनिए, बहुत ध्यान से सुनना होगा। ये समस्त भक्ति जनित शांति जनित धर्म है, प्राकृत गुण नहीं है। अब इसका क्या मतलब है? जो श्लोक आपने सुना था, श्रेयो ही ज्ञानम अभ्यासात ज्ञान ध्यान विशिष्टे ज्ञाना ध्यानात् कर्म फल त्याग त्याग शांति अनंतरम। तो भगवान ने कहा था कि भगवान पे ध्यान करने से इस व्यक्ति को शांति प्राप्त होती है, क्योंकि कर्म फल का त्याग हो जाता है, यानी भोग की वासना समाप्त हो जाती है। तो यानी भगवान की भक्ति करके उससे जो शांति उत्पन्न होती है, उससे व्यक्ति में ये सारे धर्म अर्थात ये जो भगवान ने दिव्य गुण बोले हैं वह प्रकट हो जाते हैं। ये प्राकृत गुण नहीं है, भौतिक गुण नहीं है। क्यों कहते हैं? कृष्ण भक्ति से ही तुष्ट होते हैं, गुण से नहीं। कोई सभी जीवों से द्वेष नहीं कर रहा है, लेकिन भगवान से प्रेम नहीं कर रहा है, तो भगवान उससे, भगवान को इंप्रेस नहीं करेगा। इस प्रकार की असंख्य उक्तियां हैं। यहां तू का प्रयोग भिन्न उपक्रम में हुआ है। ध्यान से सुनिए। उक्त लक्षण युक्त भक्तगण एक एक सुस्वभाव निष्ठ होते हैं, किंतु उन समस्त लक्षणों के पिपासु ये सभी साधक गण भी उन समस्त सिद्ध गण से श्रेष्ठ होते हैं। इसलिए यहां अतीव पद का प्रयोग हुआ है। थोड़ा समझिए। ये तु धर्मामृतमिदम, जो इन अमृतमय धर्मों को, किंतु ये तु, किंतु ये तु धर्मामृतमिदम यथोक्तम पर्युपासते। तो अब कहने का अर्थ है कि भगवान इसे अद्वेष का गुण है, तो ये धर्म है अद्वेष, धर्म मतलब गुण। तो अद्वेष का जो, अद्वेष्टा होने का जो धर्म है वह किसी एक भक्त विशेष में होगा। अद्वेष्ट सर्वभूतानाम मैत्र करुणा एवच। तो ये नहीं कह रहा कि एक ही गुण होगा, लेकिन मान लीजिए किसी में एक हो, किसी में दो हो, तो वह भगवान को प्रिय होते हैं।
लेकिन भक्त जब इन सारे गुणों को सुन रहा है और वह इन सभी गुणों का पिपासु हो जाए, पीने की इच्छा अर्थात गुणों को धारण करने की इच्छा वाला हो जाए कि काश ये सारे गुण मुझमें आ जाएं तो मैं भगवान को अत्यधिक प्रिय हो जाऊंगा, तो आ, हाँ, तो अब ऐसी इच्छा वाला भक्त जिसको गुण प्राप्त नहीं है, जो गुणों का खाली पिपासु है, प्यासा है, वह उन सभी भक्तों से श्रेष्ठ हो जाएगा जिनके पास ये एक एक गुण ऑलरेडी हैं। कुछ समझ में आया आपको? इसीलिए तू शब्द का प्रयोग किया है। इससे पहले तो भगवान ने कहा कि यो मद भक्त स मे स मे प्रिय, और यहां क्या बोल रहे हैं? अतीव प्रिय। इस श्लोक में आया अतीव प्रिय, अतीव मतलब अत्यधिक प्रिय, तो कुछ डिग्री बढ़ गई ना, बड़ी इंटरेस्टिंग है ना, और अविश्वसनीय लग रही है। जिसके पास गुण है नहीं वो अत्यधिक प्रिय है, और जिसके पास गुण है वो प्रिय। जिसके पास ऑलरेडी गुण है, एक गुण है तो वो प्रिय है, लेकिन जिसके पास गुण नहीं है लेकिन लालसा कर रहा है तो वो है अत्यधिक प्रिय। क्या हजम कर पा रहे हैं बात? <laughs> पहले मैं समझाता हूँ ये कैसे हो सकता है, जिसके पास है नहीं वो अधिक प्रिय है, क्योंकि जिसके पास है नहीं लेकिन लालसा सारे गुणों की है, अदिष्ट सर्वभूतानाम मैत्र करुणा एवं च निर्ममो निरहंकार, सारे गुण उसमें अगर हैं, सारे गुणों की लालसा हो रही कि ये भी हो जाए ये भी हो जाए, तो कृष्ण को वह बहुत अधिक प्रिय है। ये नहीं कहा जा रहा कि पिछले वक्त प्रिय नहीं है, लेकिन ये कह रही है और अधिक प्रिय है, और अधिक प्रिय है। तो भक्त ने कहा कि प्रभु जी, हमने प्रभुपाद जी के दात पर पढ़ा कि शुद्ध भक्त जहां Hare Krishna करता है वहीं Vrindavana की सृष्टि हो जाती, तो हम तो शुद्ध भक्त हैं नहीं, तो हमने कहा क्या बनना चाहते हैं? अशुद्ध भक्त है नहीं, शुद्ध भक्त बनना चाहते हैं। तो जो शुद्ध भक्त बनना चाहता है वह भी शुद्ध भक्त के ही समान प्रिय है। अगर आपको याद हो अपीचेत सुदूराचार में क्या सुना था आपने? यही सुना था कि जो महात्माओं का वर्णन भगवान किए कि महात्मा नाम, महात्मा नाम, महात्मानास्तु, महात्मा नामस्तु, क्या था श्लोक ना, महात्मा नाम, महात्मानस्तु माम पार्थ, महात्मानस्तु माम पार्थ दैवीं प्रकृतिम आश्रिता भजन्ते अनन्य मनसो ज्ञात भूतादिमव्ययम। तो जो अनन्य भाव से भजन कर रहा था उसको महात्मा कह रहे हैं। तो आगे जाके 9.30 में कहे हैं कि जो व्यक्ति अनन्य भाग अपि चेत सुदूराचारो भजते माम अनन्य भाग, अनन्य भाव से मेरा भजन कर रहा है कि कृष्ण की भक्ति ही मुझे सारे सिद्धि की प्राप्ति करा देगी, तो ऐसा व्यक्ति भी वैसे ही प्रिय है भगवान को जैसे कि महात्मा गण। तो लालसा का बड़ा प्रभाव है। With what aspiration we are chanting, we are doing bhakti. किस लालसा से व्यक्ति भक्ति कर रहा है, बड़ा सतर्क होना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग सोच सकते हैं कि ये तो व्यक्ति अभी आया है, इसकी तो अभी दीक्षा भी नहीं हुई है, सो कॉल्ड दीक्षा भी नहीं हुई है, लेकिन उसकी लालसा क्या है? तो उस लालसा के आधार पर व्यक्ति भगवान को प्रिय होता है। न सिर्फ प्रिय होता है बल्कि अतीव प्रिय होता है।
Very nice. तो आप लोग, I mean this was this comment was kind of astonishing. इसीलिए यहाँ पर चक्रवर्ती बात कह रहे हैं कि तू शब्द का प्रयोग एक भिन्न अर्थ में हुआ है कि ये जो सारे गुणों की लालसा वाला प्राप्त करने वाला व्यक्ति है वो मुझे सबसे अधिक प्रिय है। इसीलिए यहाँ अतीव पद का प्रयोग हुआ था, प्रयोग हुआ है। इसको आप पढ़ भी लेना। सर्वश्रेष्ठा सुखमयी सर्व साध्य, यानी किसी के द्वारा भी जो साधित हो सके, सुसाधिका बड़ी आसानी से जो संपादित किया किया सके, भक्ति के ऐसे गुण इस अध्याय में निरूपित हुए। यद्यपि निम्ब और द्राक्ष के समान ज्ञान और भक्ति प्रदर्शित हुए, मतलब ज्ञान है नी, नीम के जूस के समान और द्राक्ष मीठे होते हैं और भक्ति है द्राक्ष के समान, तथापि उन उन आस्वाद के लोभी साधकगण अपनी अपनी आकांक्षा अनुसार ही उसे ग्रहण करते हैं। मतलब जो नीम नीम का जूस पीना चाहता है तो वो नीम का जूस पीता है, और जो द्राक्ष का सेवन करना चाहता है, द्राक्ष मतलब उसे मुनक्का बोलते हैं, मीठा फल, वह मीठा होता है, उसको जो स्वीकार करना चाहते हैं वो अपनी अपनी इच्छा के अनुसार कहते हैं। यद्यपि भगवान ने निर्णय कर दिया है कि भक्ति सर्वश्रेष्ठ है। shrimad bhagavad gita के द्वादश अध्याय की साधु जन सम्मता भक्त आनंददायिनी सारथ वर्षणी टीका समाप्त। अगर आप लोग को संदेह हो रहा हो तो आपको प्रभुपाद की बात याद रखनी चाहिए कि जो नया भक्त है, नौशिक्षा भक्त है, वह भी एक मायावादी सन्यासी से बहुत अधिक प्रिय है भगवान कृष्ण को, क्योंकि उसकी लालसा शुद्ध भक्त भक्ति प्राप्त करने की है। ओके, पर ऐसे क्यों प्रभु जी जो लालसा रखते हैं ऐसे गुणों के लिए वो अधिक प्रिय क्यों, जबकि दूसरी ओर भक्त जो सब भक्ति भी कर रहा है और गुण भी हैं? आपने ध्यान नहीं दिया, किसी भक्त में एक गुण है, लेकिन जिस भक्त का वर्णन यहाँ पे कर रहे हैं उसके पास गुण भले ना हो, लेकिन लालसा सभी भक्त सभी गुणों की है, तो वो मुझे अधिक प्रिय है, क्योंकि लालसा है तो सारे गुण प्रकाशित हो जाएंगे धीरे धीरे करके। लौल्यम आपने सुना नहीं शब्द, भक्ति करते करते उसके सारे गुण प्रकाशित हो जाएंगे। ऑब्वियसली जो अन्य गुणों से भी युक्त हैं वह भी, उनको भी भगवान मौका देंगे। अब देखिए हम अपनी बात तो कर नहीं रहे हैं, हमको भी चमत्कृत किया करते थे, हमने कहा ये क्या कह रहे हैं। लेकिन देखिए लालसा का बड़ा प्रभाव होता है। मायावादी सन्यासी बहुत ज़्यादा नियम करते हैं, लेकिन उनकी लालसा क्या है? लालसा है भगवान में मिल जाने की, तो भगवान को तो नहीं प्रिय होते ना, तो फायदा क्या हुआ? लालसा का बड़ा प्रभाव होता है। आप अपने ही डीलिंग्स पे देख लेना, किसी भी व्यक्ति को देख लेना कि कौन व्यक्ति आपसे किस उद्देश्य से मिलता है, उससे आपकी उस व्यक्ति के प्रति प्रियता या अप्रियता होती, बहुत ज़्यादा होती है। आप बताइए कि कोई व्यक्ति आपको केवल यूज करना चाहता है, how do you feel?
समटाइम, और बल्कि ऐसे मोस्टली लोग ऐसे ही लोग मिलते हैं कि आपका अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं कि वो भी उल्लू ही है। <laughs> उल्लू है ना, इसलिए उल्लू, उल्लू सीधा करने के चक्कर में रहते हैं। वेरी फ्लिम्सी सुपरफिशियल रिलेशनशिप्स। और कोई व्यक्ति अगर आपसे प्रेम कर रहा है, सेल्फलेसली कोई प्रेम करता है, तो आपका, आपका हित करना चाहता है, तो क्या आप उससे प्रभावित नहीं होते हैं? तो किस इंटेंशन से हमारे से कोई व्यक्ति संबंध रख रहा है उससे हम प्रभावित होते हैं, तो भगवान तो व्यक्ति है ना। कोई कितना भी योग्य व्यक्ति हो आपसे प्रेम ना करे तो आप कैसे प्रेम करेंगे, जरा बताइए उससे। Is it not? और अच्छा ये बताइए, एक चीज बताइए, कोई व्यक्ति मान लीजिए दुर्गुण भी है उसमें, मा-, मा-, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए वो सिगरेट भी पीता है फॉर एग्जाम्पल, लेकिन जो भी हो आपका सम्मान करता है, not, not, not in a like superficial way, genuinely सम्मान करता है और आपको अप्रिशिएट करता है, तो आप भी उसको अफेक्शन तो देंगे ना कि नहीं देंगे? कितने लोग उसे भगा देंगे यहाँ से अपने पास पर नहीं दुर्गुण छोड़, अपना छोड़ पा रहा है किसी कारणवश, लेकिन आपसे प्रेम कर रहा है, तो क्या आप उसे अफेक्शन नहीं देंगे? एटलीस्ट घर आएगा तो प्रसाद तो खिलाएंगे ना। बाहर अब आपके घर में सिगरेट तो नहीं पी रहा है ना। कोई उत्तर, कोई मेरे उससे समर्थन नहीं कर रहा है इस पर। I mean, I don't know. ये खाली सब लोग समर्थन करने के लिए हम बो-, हम बोले चलो समर्थन करो ऐसे करके। आप देखेंगे कि कोई व्यक्ति आपसे बहुत प्रेम करता है तो उसके दुर्गुण नहीं दिखते हैं, दुर्गुण होने पे भी नहीं दिखते। यही तो बात वहां पे भगवान ने 9.30 में बताई, कृष्णा इज वेरी सेंसिटिव कि ये जीव चाहे कैसी भी स्थिति में हो, ये शुद्ध गुणों को प्राप्त करना चाहता है। क्यों? क्योंकि यह गुण भगवान श्री कृष्ण को प्रिय लगेंगे। और मूलभूत जीव की स्थिति क्या है? तत्सुख सुखित्वम, कृष्ण सुखी हो जाए। तो ये मूल पॉइंट है। कुछ और भी कहना चाहते हैं भक्त? इसका मतलब सही डायरेक्शन, भगवत भक्ति में इच्छा भगवान को एक्सेप्टेड है, लेकिन बाकी इंद्रिय तुष्टि वाली इच्छाएं नहीं। देखिए, भगवान की भक्ति वास्तविक रूप से तो इंद्रिय तुष्टि, इंद्रिय तुष्टि की इच्छा से हो नहीं सकती। वो बिजनेस होता है कि भगवान हमको ये दे दीजिए, हम आपके लिए ये करेंगे। मतलब एक पेड़ा चढ़ा दें तो बाकी हमको पहाड़ मिल जाए जैसा, पेड़े के बदले में पहाड़ चाहिए तो आप बिजनेस कर रहे हैं। और वह भी भगवान कहते हैं बड़ा अच्छा है, अर्थार्थी इत्यादि। लेकिन वास्तविक भक्ति जो है वह निष्काम ही होती। भक्ति मतलब निष्काम, अन्याभिलाषिता शून्य। बाकी जो है वो सब बिजनेस है, भगवान से बिजनेस कर रहा है तो ठीक है, भगवान उसको भी स्वीकार करते हैं, उसको भी उदार कहते हैं, लेकिन रियल भक्ति मीन्स सेल्फलेसनेस। हाँ बोलिए।
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी जैसे आप बोले थे अभी कि जो भक्त गुणों की लालसा करते हैं वो सबसे अधिक प्रिय है, धीरे धीरे वो सब गुण उसमें आ जाते हैं, फिर मतलब प्रियता भगवान जी की उन उसके ऊपर घट जाती है।
डिपेंडेंट नहीं है, ये कृष्ण का दिव्य गुण है, डिपेंडेंट नहीं है। But try to appreciate Krishna personality. देखिए, एब्सोल्यूट सेंशन, भगवान एक व्यक्ति हैं, हम ये क्यों भूल जाते हैं?
आप दीप दान कर रहे हो भगवान को, दीप अर्पण कर रहे हैं, तो ये भी जल्दी जल्दी निपटा दें, निपटाओ निपटाओ और कुछ काम करना है, यह भी तरीका है। और आप जब उसको ठीक से अर्पण कर रहे हैं कि भगवान को ये प्रिय है, तो दोनों में अंतर नहीं आ जाएगा। दोनों ही लोग भगवान को प्रिय हैं, कोई भगवान कहेगा कुछ तो दे रहा है, दीपदान कर रहा है, कुछ तो कर रहा है, लेकिन फिर भी अंतर तो आ जाएगा। आनुकूल्य वाली बात हम लोग प्राय भूल जाते हैं। कृष्ण को, कृष्ण सुखी हो जाएं तो ये गुण क्यों प्राप्त करना चाहता है वो, ये नहीं सुन पाए आप। आपने क्या सुना? यो मे भक्त समय प्रिय। अच्छा चलिए बताइए, आपको करेला अच्छा लगता है? तो कई बार करेला बनाया जाता है हमारे घर में, क्यों बनाया जाता है? आपको पता है ना कि मुझे नहीं पसंद है, किसके लिए बनाते हैं? आपको पसंद है तो कुछ प्रेम है तब ना, ऐसे बोलना नहीं चाहिए प्रेम है तो इसलिए हम बना देते, बनवा देते, चलो भाई उनको अच्छा लगता है। कभी कभी नीम तो नहीं, नीम बनाने की हिम्मत नहीं होती, लेकिन करेला बना देते हैं। Is it not? अब जो यहाँ जिनकी यहाँ जो जो पत्नियाँ हैं, आपको पता है आपके पति को क्या अच्छा लगता है? ऑब्वियसली पता है। तो आप क्यों बनाती हैं? या आप वही आइटम बनाती हैं जो उन्हें नहीं पसंद हो? ऐसा होता है क्या? आपको मालूम चल जाए कि भाई इनको कड़ी पसंद है, ये पसंद है, वो पसंद है, तो फिर व्यक्ति जब मौका मिलेगा तो बनाता ही चलेगा, इनको पसंद है ये। That is an expression of love. तो अब यहाँ इसलिए नहीं कि यहाँ पे एक मेडल लगा, अद्वेष्ट सर्वभूता नाम, नेक्स्ट मैत्र करुणा एवं, ऐसे मेडल नहीं लगाने के लिए बोल रहा है। इन सब गुणों से कृष्ण प्रसन्न होते हैं, ये बात है ना। तो इधर से जब खूब प्रसन्न करने के लिए सोच रहा है तो भगवान उससे प्रसन्न नहीं होंगे। आप, आप बताइए, लॉजिकल नहीं है? जब इधर से व्यक्ति सोच रहा है कि ये सारे गुण से कृष्ण प्रसन्न हो जाएंगे तो फिर वो प्रसन्न, वो, वो तो कृष्ण को प्रसन्न करने की भावना है ना। बहुत अच्छी टीका करी गई है, अनुकूल कृष्ण अनुशीलनम। भाई जैसे मान लीजिए आपको मालूम चले Hare Krishna मंत्र करने से कृष्ण प्रसन्न होता, ठीक है, और यह भी मालूम चले कि अगर हम Hare Krishna करने की में सहायता दूसरों को देते तो कृष्ण को यह भी बहुत प्रसन्न करता है, तो कौन भक्त ऐसा यहाँ पे होगा जो कह देगा कि उसके मन में इच्छा भी ना आती हो कि हम प्रचार करें? आप बताइए, नहीं आती? आप खुद अपने में एक असंतुष्टि का अनुभव करते हैं कि हम जप तो कर रहे हैं लेकिन ये दूसरी सेवा हम नहीं कर पा रहे हैं। जो अब पतिव्रता स्त्री होती है उनका तो दिमाग इसी में चलता रहता है, ये भी सेवा कर दे और वह भी सेवा कर दे और यह भी सेवा कर दे और वह भी सेवा कर दे। तो भगवान के भक्त चाहते हैं कि भाई ये भी गुण आ जाए और वह भी गुण आ जाए और यह भी गुण आ जाए, ताकि भगवान उससे ऑब्वियसली भक्ति से आता है, लेकिन ये गुण आए हम भगवान को संतुष्ट कर सकते। अच्छा ये बता दीजिए, एक भक्त यहाँ बोल दे जिसकी इंद्रियां पूरी तरह संयमित हैं, इतको हो तो भैया कल से वही क्लास देना शुरू करते हैं, हम हट जाएंगे सही में। अच्छा, तो जब भी इंद्रियां जिस भी तरह से संयमित नहीं कर पाए तो ग्लानि रहती ना, अरे यार क्या इससे कृष्ण सुखी नहीं होंगे, काश हमारी ये इंद्रियां इस प्रकार से मतलब जो है संयमित होती। कि कभी नहीं आता सब लोग को इस प्रॉब्लम कभी नहीं आ रही है, वो लगता है आप भाव भक्ति स्टेज पे पहुंच गए, हाँ परमहंस पहुंच गए। तो अब आप बताइए, या तो कभी अधिक सो गए, नहीं लगता कि अरे कितना सो गए, समय खराब कर रहे हैं, इतने में जप कर लेते।
कौन भक्त ऐसा कह सकता है कि ऐसे नहीं इच्छा आती? तो भाव होता है ना कि ये काश ये सद्गुण होता तो हम भजन कर पाते, या दूसरे भक्तों को देखते कि एक अधिक गुण को प्राप्त किए तो कंपटीशन नहीं होता है, नहीं तो काश हमें यह भी गुण होता तो हम भी कृष्ण की सेवा कर पाते। माधवेंद्र पुरी पा को देखिए, क्या उनको कुछ खीर खाने की इच्छा थी? नहीं, ये इतनी सुंदर खीर है, काश हमें भी आती तो हम गोपाल जी को भोग लगाते। तो जब इस प्रकार से भगवान को कृष्ण को, भगवान कृष्ण को सुखी करने की इच्छा अधिक कर रहा है तो भगवान स्वाभाविक से उसे अतीव प्रिय कहेंगे ना। ये हमको अच्छा लगता है लेकिन ये आइटम हमको बहुत अच्छा लगता है, इस तरह से कह रहे हैं। मान लीजिए मैं, मुझे कोई कहा जाए कि आपको अरहर दाल चावल अच्छी लगता है, हाँ मूंग दाल अच्छी लेकिन अरहर दाल हमको बहुत अच्छी लगती है, तो ऐसे बोलेंगे ना। तो इस तरह से बोल रहे हैं। तो ये नहीं कह रहे कि बाकी लोग प्रिय नहीं, लेकिन ये अतीव प्रिय हैं। मीन्स भगवान चाहते हैं कि उन गुणों की लालसा करें। ऐसा नहीं कि उनको अलग से कल्टीवेट कर पाएंगे, लेकिन लालसा करें कि काश ये सब गुण हमारे में हों तो भगवान कृष्ण को हम और सुखी कर पाएं। ये बात है। बहुत, मैं बता रहा हूँ, ये टीका बड़ी बहुत सुंदर थी। प्रभु जी मैं गुणों की लालसा नहीं करके भक्ति कर रहा हूँ, भगवान को सुख देने का प्रयास करता हूँ, मैं भगवान का प्रिय हो सकता हूँ? नहीं, आप नहीं हो सकते। जो व्यक्ति भगवान को सुख देने का प्रयास कर रहा है, भगवान को बहुत खराब लगता है। आप कैसे प्रश्न करते हो? <laughs> जो व्यक्ति भगवान को जो दुख देने का प्रयास करता है वही भगवान को प्रिय होता है। यही तो बोल रहे हैं ना गीता का सार। <laughs> ये प्रश्न कहने की क्या बात है। दूसरी बात, प्रभुपाद ने तात्पर्य में कहा है, अगर आप नोटिस करें कि जब भक्ति व्यक्ति कर रहा है तो उसको देखना चाहिए कि कितने गुण प्रकाशित हुए हैं। अच्छा ये बताइए कि जब बुखार की दवा लेते हैं तो चेक नहीं करते तीन चार बार कितना टेम्परेचर कम हुआ है? भाई माना कर किसी को बुखार हो, लेकिन मान लो किसी का 102 103 बुखार हुआ, कभी ऐसा हुआ है कि दवा खाने के दो घंटे बाद आप ना देखे हो कि टेम्परेचर कम हुआ है कि नहीं? मेरा प्रश्न समझे आप? अरे यार 102 हुआ कि नहीं, एक, एक पॉइंट भी कम, पॉइंट फाइव भी कम, अरे 99.5 पहुंच गया, 95। हर व्यक्ति अपने लिए प्रोग्रेस चेक करना चाहता है। एक सिंपल सी बात है, जितना हम भक्ति में प्रगति करेंगे will become disgusted with sense gratification. तो कौन ऐसा भक्त है जो विचारवान हो कहे कि ये विचार अपने मन नहीं रख रहा है कि वह इंद्रिय तृप्ति से डिस्गस्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कितना हो रहा है? जो भी विचारशील है तो ऐसा नहीं कह सकते कि आप गुण नहीं देखना चाहते हैं। अच्छा, नाम रुचि भी नहीं प्राप्त करना चाहते हैं, कथा रुचि भी प्राप्त नहीं करना चाहते, तो ये सब गुण है कि नहीं? क्या ये सही अंडरस्टैंडिंग है कि जो व्यक्ति कृष्ण के लिए कर्म, कर्म नहीं करता परंतु निष्काम कर्म करता है तो क्या वो बस अपने फल से आ, आसक्त नहीं होता या फिर भगवान को अर्पित भी करता है? देखिए वहां पे बात बड़ी स्पष्ट थी, वह अपने फल का त्याग कर रहा है, भगवान में आसक्त नहीं है, भगवान की सेवा वह नहीं कर रहा है। लेकिन कर्म फल का त्याग करने से धीरे धीरे उसके मन में शांति आती है। निष्काम कर्म एक्चुअली में क्या, इसके लिए आप संपर्क करें Bhakti Tree चैनल से, <laughs> तीसरा, चौथा, पांचवा अध्याय और छठे में भी आई है बात, तो वहां समझाया गया निष्काम कर्म क्या होता है। अब उसका रिवीजन यहाँ तो हम नहीं कर सकेंगे, ठीक है, फुल स्टॉप ना। shrimad bhagavad gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।